हेलो गाइज, मैं हूं Manish Verma और आपका स्वागत है हमारे चैनल Learn Of Techno पर। डियर फ्रेंड, आज ये हमारा theory का सेशन है। इससे पहले की हमारी क्लासें वो क्वेश्चन आंसर की चल रही थी, आज ये क्वेश्चन आंसर की लास्ट क्लास रहेगी हमारी। इसके बाद हम नेक्स्ट क्लास करेंगे, ठीक है, जिसमें हम नेक्स्ट चैप्टर से क्या है क्लियर करेंगे। ठीक है डियर फ्रेंड, आज का ये हमारा लास्ट वीडियो है क्वेश्चन आंसर का। तो इससे पहले का वीडियो अगर आपने नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से आप इससे पहले का वीडियो वो देख सकते हैं। ठीक है, चलिए क्लास को शुरू करते हैं। क्लास बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। ठीक है, इसमें फर्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है। फर्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, निम्नलिखित में से कौन अंदरूनी माप इनसाइड Micrometer से मापना संभव नहीं है। ये जो रीडिंग दी गई है इनमें से कौन सी हम माप है वो इनसाइड Micrometer से नहीं माप सकते हैं। दस पॉइंट पैंतालीस, छब्बीस पॉइंट पैंतीस, छिहत्तर पॉइंट बीस, एक सौ दस पॉइंट पचपन। तो हमारा क्या है, इनसाइड Micrometer है। ठीक है, इनसाइड Micrometer से माप है वो संभव नहीं है। तो इनसाइड Micrometer के द्वारा हम कौन सी माप वो नहीं ले सकते हैं, तो डियर फ्रेंड वो है हमारी दस पॉइंट पैंतालीस, क्योंकि हम कितने की माप ले सकते हैं, बीस एम एम से ज़्यादा की। ठीक है, तो ये हमारा क्या है, इनसाइड Micrometer है, तो इससे क्या दस पॉइंट पैंतालीस की रीडिंग है वो हम नहीं ले पाएंगे। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा ड्रिफ्ट का प्रयोग निम्न में से होता है। मशीन स्पिंडल में ड्रिल निकालने के लिए, वर्कपीस से टूटे ड्रिल को निकालने के लिए, मशीन स्पिंडल में चक लगाने के लिए, या फिर ड्रिल को स्थिति में बनाने के लिए। ड्रिल ड्रिफ्ट का पूछा है, ड्रिफ्ट का प्रयोग कहां पर किया जाता है? तो डियर फ्रेंड हमारा ड्रिल ड्रिफ्ट का जो यूज किया जाता है वो मशीन स्पिंडल में ड्रिल निकालने के लिए किया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट है तिरेपन नंबर, इसमें है ताप और विद्युत का अच्छा सुचालक है। ताप और विद्युत का अच्छा सुचालक कौन सा है? स्टेनलेस स्टील है, या लोहे का है, या तांबे की तार है, या फिर पीतल की तार है। तो कौन सा ताप और विद्युत का अच्छा सुचालक है, यानी कि इनमें से गुड कंडक्टर कौन सा है, किसका, हीट और इलेक्ट्रिसिटी का। ठीक है डियर फ्रेंड, तो इसमें से कौन सा है, कॉपर की वायर है वो क्या होती है हमारी हीट एंड इलेक्ट्रिसिटी की क्या होती है, गुड कंडक्टर होती है, बहुत ही अच्छी सुचालक होती है। ठीक है, तांबे की तार।
नेक्स्ट है 54 नंबर, डेप्थ Micrometer की रेंज बदलने के लिए किस पार्ट का प्रयोग वो किया जाता है। डेप्थ Micrometer है हमारा, उसकी रेंज को क्या हम कम या ज्यादा करना है तो उसके लिए हम किस पार्ट का यूज करते हैं जिससे क्या उसकी रेंज को क्या हम कम या ज्यादा कर सकते हैं। क्या थिम्बल का, क्या स्टॉक का, या फिर अंशाकित स्लीव का, या फिर विस्तारक छड़। विस्तारक छड़ यानी एक्सटेंशन रोड। तो हम क्या साइज को कम या ज्यादा करने के लिए किसका यूज करते हैं, एक्सटेंशन रोड का यूज है वो डेप्थ Micrometer में किया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट देख लेते हैं 55 नंबर। इसमें क्या दिया हुआ है, 55 नंबर में हमारा दिया हुआ है एक Micrometer में नेगेटिव एरर है वो है 0.03 mm, वह 25.52 मिलीमीटर माप दर्शा रहा है, तो इसकी सही माप क्या है। अब क्या है, नेगेटिव एरर है, नेगेटिव एरर होगा तो कुल रीडिंग में क्या कर देंगे, जोड़ देंगे, तो 25.52 प्लस 0.03 को ऐड कर देंगे तो कितना आ जाएगा, 25.55 हमारा क्या है रीडिंग निकल के आ जाएगा, यानी कि 25.55 mm हमारी क्या हो जाएगी, इसकी करेक्ट रीडिंग हो जाएगी, क्योंकि इसमें नेगेटिव एरर है और नेगेटिव एरर में हमेशा जोड़ा जाता है और पॉजिटिव एरर में क्या किया जाता है, हमेशा कुल रीडिंग में से एरर को घटाया जाता है। नेक्स्ट है 56 नंबर, एक Micrometer में धनात्मक त्रुटि 0.04 mm है, यदि यह माप 19.38 mm दर्शा रहा हो तो इसका सही माप क्या होगा। अब क्या है, इसमें पॉजिटिव एरर है। अब पॉजिटिव एरर में मैंने आपको क्या बताया था कि कुल रीडिंग में से क्या कर देंगे, पॉजिटिव एरर को घटा देंगे, तो अड़तीस उन्नीस पॉइंट अड़तीस में से जीरो पॉइंट जीरो चार घटा देंगे तो कितना आ जाएगा, उन्नीस पॉइंट चौंतीस एम एम हमारा आंसर इसका करेक्ट हो जाएगा। ठीक है डियर फ्रेंड, तो आपको ये माइंड में रहना चाहिए कि पॉजिटिव एरर में कुल रीडिंग में से घटाते हैं एरर को और नेगेटिव एरर में कुल रीडिंग में क्या करते हैं, एरर को जोड़ते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा Vernier Bevel Protractor का अल्पतमांक होता है। Vernier Bevel Protractor का कितना अल्पतमांक होता है, एक डिग्री, एक मिनट, एक सेकंड या फिर पांच मिनट। तो Vernier Bevel Protractor है वो कितना लिस्ट काउंट होता है उसका, Vernier Bevel Protractor का लिस्ट काउंट होता है हमारा पांच मिनट। तो डी आंसर हमारा क्या है, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है 58 नंबर, Vernier Bevel Protractor की मेन स्केल और वर्नियर स्केल के भाग बराबर होते हैं, यानी कि मेन स्केल के कितने भाग के बराबर वर्नियर स्केल के भाग होते हैं। तो नॉर्मली डियर फ्रेंड सभी को इस चीज का क्या मालूम रहता है कि मेन स्केल के 23 भाग के बराबर वर्नियर स्केल के 12 भाग रहते हैं। किसमें, Vernier Bevel Protractor में मेन स्केल के 23 भाग के बराबर वर्नियर स्केल के 12 भाग रहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट इसमें है 59 नंबर। 59 नंबर में क्या दिया हुआ है, इसमें दिया हुआ है जब टेपर सेंक ड्रिल बड़ा हो और Drilling Machine का स्पिंडल छोटे साइज का हो। टेपर सेंक ड्रिल है वो क्या है, बड़ा है और Drilling Machine का स्पिंडल है वो क्या है, छोटे साइज का हो, तो उस समय ड्रिल को मशीन में बांधने के लिए खाली स्थान प्रयोग करते हैं। यानी कि क्या प्रयोग करते हैं, कब, जब ड्रिल बड़ा हो, जब क्या है टेपर सेंक का वो ड्रिल का बड़ा हो और Drilling Machine का स्पिंडल है वो छोटे साइज का है, तो वहां पर हम क्या यूज करते हैं, टेपर सॉकेट यूज करते हैं, स्लीव या सॉकेट यूज करते हैं, ड्रिल चक यूज करते हैं, या फिर स्पेशल अटैचमेंट यूज करते हैं। तो वहां पर हम क्या यूज करते हैं dear friend, taper socket use किया जाता है। टेपर सॉकेट कहाँ यूज करते हैं, जहां हमारा ड्रिल का साइज है वो बड़ा हो और Drilling Machine में स्पिंडल का साइज क्या हो, छोटा हो, वहां पर टेपर सॉकेट यूज करते हैं। और स्लीव वहां पर यूज करते हैं जहां पर ड्रिल हमारा छोटे साइज का हो और Drilling Machine का स्पिंडल है उसका साइज क्या हो, बड़ा हो, तो वहां पर हम स्लीव का प्रयोग करते हैं और सॉकेट का प्रयोग Drilling Machine हमारे क्या स्पिंडल छोटे साइज का और ड्रिल हमारा बड़ा हो, वहां पर टेपर सॉकेट यूज करते हैं। ठीक है, इनमें कंफ्यूजन नहीं होना है स्लीव और सॉकेट में। नेक्स्ट है 60 नंबर, टेपर सेंक ड्रिल की टेपर होती है। टेपर सेंक ड्रिल जो हमारी होती है उसकी टेपर कितनी होती है, एम टी जीरो से M T four, M T one से M T four, M T one से M T five, M C zero से एम टी फाइव। तो डियर फ्रेंड इसमें क्या होता है, एम सी की जगह एम टी भी हो सकता तो भी चल जाता, एम टी जीरो से एम टी फाइव। तो डियर फ्रेंड हमारे टेपर सेंक ड्रिल की जो टेपर होती है वो बहुत ही मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है, बहुत से बच्चे क्या इसका आंसर है वो गलत कर कर आते हैं। ठीक है, तो टेपर सेंक ड्रिल की जो टेपर होती है वो एम टी वन से एम टी फाइव तक होती है। कहां तक, एम टी वन से एम टी फाइव तक होती है। नोट कर लीजिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बुक्स में इसके आंसर है वो रॉन्ग मिलेंगे आपको ज्यादातर, कहीं भी आप देख सकते हैं। नेक्स्ट है 61 नंबर, ड्रिल ड्रिफ्ट बनी होती है। ड्रिल ड्रिफ्ट वो किसका बना होता है, हाई कार्बन स्टील का, कास्ट आयरन का, माइल्ड स्टील का, या फिर फोर्ज स्टील का। तो डियर फ्रेंड ड्रिल ड्रिफ्ट हमारा माइल्ड स्टील का बना हुआ होता है। ड्रिल ड्रिफ्ट का यूज करते हैं हम ड्रिल स्पिंडल से ड्रिल को ना बाहर निकालने के लिए। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा 62 नंबर। 62 नंबर में क्या दिया हुआ है, इसमें दिया हुआ है ड्रिल चक निम्न किस साइज में उपलब्ध होते हैं। ड्रिल चक जो होते हैं वो किस साइज में मिलते हैं, 10 व 20 एम एम, बारह से 20 एम एम, छह व बारह एम एम, छह बारह व अठारह एम एम। तो ड्रिल चक वो अलग अलग साइज में मिलते हैं, इनके भी कुछ क्या है स्टैंडर्ड साइज रहते हैं, वो कौन से रहते हैं, छह बारह और अठारह एम एम के साइज में मिलते हैं। ठीक है, नेक्स्ट हमारा 63 नंबर, यूनिवर्सल Vernier Caliper से एक रीडिंग में माप लिए जाते हैं। यूनिवर्सल Vernier Caliper से एक रीडिंग में कितने माप ले सकते हैं? तीन माप, दो माप, एक माप या फिर चार माप। तो यूनिवर्सल Vernier Caliper है तो उससे हम कितने माप ले सकते हैं डियर फ्रेंड? उससे हम तीन माप ले सकते हैं। कितनी माप? तीन माप ले सकते हैं। कौन सी कौन सी? बाहरी, अंदरूनी और गहराई की। ठीक है, नेक्स्ट है ट्विस्ट ड्रिल। ये हमें फिगर दिया हुआ है। चित्र में दिखाए गए कोण ए का नाम क्या है? ए एंगल पूछा गया। ए कौन सा कोण है? ये कोण। इस कोण का क्या पूछा गया? नाम पूछा गया कि ये कोण कौन सा है, किस कोण के नाम से जानते हैं। क्या हेलिक्स कोण है, पॉइंट कोण है, चीजल एज एंगल है या फिर लिप क्लियरेंस एंगल है। तो डियर फ्रेंड ये हमें बिल्कुल क्लियर दिखाई दे रहा है कौन सा है, तो ये हमारा क्या है, पॉइंट एंगल है। ठीक है, नेक्स्ट देख लेते हैं 65 नंबर। इसमें क्या दिया हुआ है? इसमें दिया हुआ है हमारा फिगर दिया हुआ है, इसमें क्वेश्चन पूछा गया है चित्र में Vernier Bevel Protractor द्वारा कौन सा कोण चेक किया जा रहा है। और Vernier Bevel Protractor के द्वारा कौन चेक किया जा रहा है, ये कौन सा कोण चेक किया जा रहा है? क्या दोया कोण है, न्यून या तीक्ष्ण कोण है, अधिक कोण है या फिर सीधा कोण है, राइट एंगल है। कौन सा कोण है वो Vernier Bevel Protractor के द्वारा चेक किया जा रहा है? तो हम किसके अनुसार देखेंगे? इसके स्ट्रोक के अनुसार और ब्लेड के अनुसार हम क्या है चेक करेंगे। तो ये कौन सा कोण हमारा बनता है? तो डियर फ्रेंड ये जो हमारा कोण बनता है ये न्यून और तीक्ष्ण कोण यानी कि एक्यूट एंगल, न्यून कोण चेक किया जा रहा है, क्योंकि ब्लेड और इसके बीच में यहाँ पर क्या बनना है, न्यून कोण बन रहा है। ठीक है डियर फ्रेंड, तो हम क्या ब्लेड और स्ट्रोक के अनुसार ही क्या है इसका डिसाइड कर पाते हैं कि कौन सा कोण हमारे द्वारा चेक किया जा रहा है। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा 66 नंबर, रेती का वह भाग जिसमें हैंडल फिट होता है। रेती का वह कौन सा भाग होता है जिसमें हैंडल फिट होता है? क्या सेंक होता है, क्या शोल्डर होता है, क्या टेंग होता है या फिर टॉर्क होता है? तो रेती के किस भाग में हमारा हैंडल फिट किया जाता है? सभी को पता है डियर फ्रेंड, टेंग में हमारा क्या हैंडल फिट किया जाता है। ये हमारी क्या होती है, टेंग होती है, इधर इधर का भाग, और इसको क्या किया जाता है, सॉफ्ट रखा जाता है। टैंक को सॉफ्ट क्यों रखा जाता है? क्योंकि हैंडल में फिट करते समय चोट वगैरह लगानी पड़ती है, तो जिससे टूटने से बचाया जा सके। ठीक है, तो कहां पर फिट किया जाता है हैंडल? हैंडल हमारा फिट किया जाता है टैंक में। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा 67 नंबर, इसमें दिया हुआ है चित्र में दिखाई गई फाइलिंग विधि का नाम। अब ये क्या हमें फिगर देखना है ध्यान से, और इसमें क्या है फाइलिंग करता हुआ दिखाया जा रहा है। अब ये फाइलिंग कौन सी विधि है, कौन सी विधि है? जैसे straight, cross, triangular, longitudinal, draw filing, अलग अलग टाइप की रहती है। तो उनमें से कौन सी फाइलिंग की विधि है वो फिगर में हमें क्या क्लियर दिखाई दे रही है। क्या ये लॉन्गिट्यूडिनल ड्रा फाइलिंग है? क्या ड्रा फाइलिंग ऐसे करते हैं, यहाँ पर एरो का निशान इधर बना हुआ है, ठीक है, एरो का निशान भी बना हुआ है इधर, ठीक है। तो क्या ड्रा फाइलिंग में ऐसे करते हैं, या फिर कोई और फाइलिंग है। जैसे चलिए आगे देख लेते हैं इसमें क्या क्या दिया हुआ है। लॉन्गिट्यूडनल डायगोनल फाइलिंग है, क्या वो डायगोनल फाइलिंग है, क्या वो ट्रांसवर्स फाइलिंग है, या फिर ट्रांसवर्स और डायगोनल फाइलिंग है। तो कौन सी फाइलिंग है, ना ड्रा फाइलिंग है ना वो डायगोनल फाइलिंग है, वो कौन सी है, ट्रांसवर्स फाइलिंग है, यानी कि किसी कोण में क्या है फाइलिंग की जा रही है। तो इसमें क्या हो जाएगा हमारा 67 नंबर का सी आंसर हमारा करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है चित्र में दर्शाए गए 75 से 100 मिलीमीटर के Micrometer की रीडिंग। अब इसमें क्या है, इसकी रेंज दे दी 75 से 100 mm, तो 75 हमें क्या मानकर चलना है सबसे पहले, ठीक है, 75 हमने मान लिया। उसके बाद में हम देखेंगे कौन सी मेन डिवीजन, मेन डिवीजन के कितने भाग खुले हुए हैं, 10, 11, 12 और 13 भाग खुले हुए हैं मेन डिवीजन के। उसके बाद में देखेंगे सब डिवीजन, कितने सब डिवीजन खुले हुए हैं, एक सब डिवीजन खुला हुआ है, ठीक है। उसके बाद थिम्बल डिवीजन देखेंगे तो 10, 11, 12 और 13, तेरहवीं लाइन के सीध में क्या एरो दिया हुआ है, तो क्या ऐड कर लेंगे 13। अब इसका टोटल कर लेंगे 3 5 1 6 5 3 8 7 1 8, कितना आ गया अट्ठासी पॉइंट तिरसठ एम एम। अट्ठासी पॉइंट तिरसठ एम एम हमारा सी में है, तो सी आंसर हमारा करेक्ट हो जाएगा, ठीक है डियर फ्रेंड। मैं एक बार इसको इरेज कर देता हूं, उसके बाद आपको क्लियर समझ में आ जाएगा। एक बार इरेज कर देता हूं इसको, फिर मैं आपको एक बार फिर से बता देता हूं कि अट्ठासी पॉइंट तिरसठ एम एम हमने आंसर जो निकाला है वो कहाँ से निकाला है, ठीक है। कंफ्यूजन होने की आवश्यकता नहीं है, बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है, बहुत ही आसान है, बिल्कुल आसान है। क्या है, पिचहत्तर से 100 एम एम की रीडिंग दे रखी है, यानी कि मिनिमम पिचहत्तर एम एम, तो पिचहत्तर एम एम को ले लेते हैं हम पहले, ठीक है। उसके बाद में देखते हैं मेन डिवीजन के कितने भाग खुले हैं, तो 10 भाग तो यहां तक आ गए, उसके बाद में 3 भाग और आ गए, तो कितना 13 एम एम मेन डिवीजन हो गई। मेन डिवीजन के बाद में सब डिवीजन आती है, तो सब डिवीजन कितना खुला हुआ है, एक भाग सब डिवीजन का भी खुला हुआ है, एक भाग का मान कितना होता है पॉइंट पचास एम एम, ठीक है। उसके बाद में हम देखेंगे थिम्बल डिवीजन, उसके बाद क्या देखेंगे थिम्बल डिवीजन, तो इसमें क्या है एरो का निशान दिया हुआ है, एरो की सीध वाली लाइन को हमें लेना है, ठीक है। तो 10 के बाद में क्या है 11, 12 और 13वीं लाइन, तो इसमें क्या है 13 और इंक्लूड कर देंगे पॉइंट तेरह एम एम, क्योंकि इसका मान कितना होता है जीरो पॉइंट जीरो एक एम एम, तेरह भाग का मान, तो जीरो पॉइंट तेरह एम एम, इसको टोटल कर देंगे तो क्या आ जाएगा हमारा अट्ठासी पॉइंट तिरसठ एम एम हमारी रीडिंग निकल कर आ जाती है, ठीक है। आगे है हमारा 69 नंबर, आगे 69 नंबर दिया हुआ है, इसमें क्या दिया हुआ है, चित्र में दर्शाया गया औजार क्या है। अब फिगर हमें दिया हुआ है, इसमें से हमें क्या पूछा गया है, इसका नाम पूछा गया है, इस पार्ट या टूल का क्या हमें नाम पूछा गया है, कौन सा टूल है हमारा, क्या ये बेवल गेज है, क्या ये यूनिवर्सल बेवल गेज है, क्या ये टेलीस्कोपिक गेज है, या फिर हेमिस्फेरिकल गेज है। तो डियर फ्रेंड ये हमारा कौन सा है, तो ये हमारा यूनिवर्सल बेवल गेज है। क्या है, यूनिवर्सल बेवल गेज है। एक होता है साधारण बेवल गेज, लेकिन उसमें क्या होती है हमारी दो ब्लेड लगी होती है, ठीक है।
साधारण बेवल गेज होता है उसमें कितनी होती है, दो ब्लेड होती है, एक एक्स्ट्रा ब्लेड उसमें नहीं होती है, ठीक है। और यूनिवर्सल बेवल गेज होता है, इसमें कितने, तीन ब्लेड होती है, इसको ट्रांसफर ब्लेड भी बोल जा, बोला जाता है, ठीक है। ट्रांसफर ब्लेड क्यों बोला जाता है, क्योंकि ऐसे कोण भी चेक कर सकते हैं इसके द्वारा, जहां पर क्या हम ब्लेड को सही से नहीं लगा पाते हैं तो वहां पर क्या है, इसके कोण को क्या ट्रांसफर कर सकते हैं, एक ब्लेड से दूसरी ब्लेड तक क्या कोण को ट्रांसफर करके हम आसानी से चेक कर सकते हैं इसके द्वारा, ठीक है डियर फ्रेंड। चलिए आगे देख लेते हैं आगे क्या दिया हुआ है। आगे 70 नंबर में हमें दिखाया हुआ है Micrometer. 70 नंबर में क्या दिखाया गया है, Micrometer दिखाया गया है। क्वेश्चन क्या है, इस Micrometer की केप को खोलकर एक्सटेंशन रोड को फिट किया जाता है, ठीक है। इस Micrometer का क्या नाम है, क्या बोला है, केप को खोलकर एक्सटेंशन रोड को फिट किया जाता है। तो ये कौन सा Micrometer है जिसके अंदर क्या हम एक्सटेंशन रोड लगाते हैं। नीचे नाम दिए हुए हैं, नीचे नाम दिए हुए हैं डियर फ्रेंड, क्या क्या है, flange micrometer, disc micrometer, depth micrometer और सीट Micrometer. तो क्या फ्लेंज Micrometer में हम एक्सटेंशन रोड लगाते हैं? नहीं लगाते। डिस्क Micrometer में एक्सटेंशन रोड लगाते हैं? नहीं लगाते। सीट Micrometer में एक्सटेंशन रोड लगाते हैं? डियर फ्रेंड नहीं लगाते हैं। तो कौन सा बच गया, डेप्थ Micrometer. तो इसमें क्या है, एक्सटेंशन रोड है वो लगाई जाती है। तो इसका आंसर हमारा क्या हो जाएगा, सी आंसर इसका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। आगे क्या है, 71 नंबर, 71 में क्या दिया हुआ है आगे, इसमें देख लेते हैं। 71 में इसमें दिया हुआ है ब्रिटिश प्रणाली में टेप साइज ड्रिल का सूत्र। इसमें क्या पूछा है, टेप ड्रिल साइज का सूत्र, टीडीएस बराबर क्या होता है ब्रिटिश प्रणाली में, जबकि डी बराबर क्या है, टेप साइज है, ठीक है। डी बराबर क्या है हमारा, टेप साइज है। तो ब्रिटिश प्रणाली में टेप साइज ड्रिल का सूत्र हमने पहले देखा था, क्या इसका सूत्र होता है, तो D इंटू सेवन बटे एट माइनस एक बटे बत्तीस इंच हमारा आंसर है वो करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। ब्रिटिश प्रणाली का ज्यादातर वो सूत्र है जो नहीं पूछा हुआ आता है, नहीं इसका मान निकालना आता है, ज्यादातर जो आता है हमारा मीट्रिक प्रणाली का होता है, तो जिसका क्या हमें ध्यान में रहना चाहिए। नेक्स्ट 72 नंबर में पूछ भी रखा है, मीट्रिक प्रणाली में टेप साइज ड्रिल का सूत्र है, जबकि डी बराबर टेप साइज है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, टीडीएस बराबर क्या होता है, टीएस माइनस टू डी, और डी बराबर क्या होता है, पॉइंट इकसठ इंटू पिच। तो क्या हो जाएगा, टी एस माइनस पॉइंट इकसठ इंटू पिच। तो इसमें से हमारा कौन सा आंसर है वो करेक्ट हो जाएगा, तो डियर फ्रेंड इसमें हो जाएगा D into one point two two into pitch, ठीक है। ये क्या हो जाएगा हमारा सही हो जाएगा। वैसे हम क्या लिख सकते हैं, T S minus two D भी लिखते हैं। टू डी कितना, डी कितना होता है, तो दो इंटू जीरो पॉइंट इकसठ इंटू पिच होता है, वो डी होता है, ठीक है। टी एस माइनस तो और टेप साइज बराबर क्या दे रखा है इसने, डी दे रखा है, तो क्या हो जाएगा डी माइनस पॉइंट इकसठ, डी माइनस इसको गुणा कर देंगे दो गुणा पॉइंट इकसठ गुणा पिच, तो यहां पर क्या आएगा, अब इसको क्या गुणा कर देंगे इकसठ से, पॉइंट इकसठ को गुणा कर दिया, दो एकम दो और छह दूनी बारह, वन पॉइंट टू टू आ गया, तो ये डी माइनस आएगा यहाँ पर, D minus one point two two into pitch, ये आंसर इसका क्या हो जाएगा हमारा करेक्ट हो जाएगा, ठीक है डियर फ्रेंड। न कि ये वाला करेक्ट होगा, क्योंकि इसको हम अगर सोल्व करके निकालते हैं तो ये आंसर हमारा करेक्ट आता है। यहाँ पर क्या आएगा, माइनस आएगा, ठीक है, यहाँ पर क्या आएगा हमारा माइनस आएगा, D minus one point two two into pitch हमारा राइट आंसर होता है। नेक्स्ट है सेवेंटी थ्री नंबर, इसमें क्या दिया हुआ है, टेपिंग करने के लिए ड्रिल का साइज टेप से रखा जाता है। टेपिंग करने के लिए ड्रिल का साइज है वो टेप से क्या रखा जाता है, क्या बड़ा रखा जाता है, समान रखा जाता है, छोटा रखा जाता है, या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। तो टेपिंग करने के लिए ड्रिल का साइज है वो हमेशा क्या रखा जाता है, टेप से छोटा रखा जाता है। टेप से क्या होता है, छोटा रखा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है थंब रूल के अनुसार टेप साइज ड्रिल मीट्रिक प्रणाली में होता है, जबकि डी बराबर टेप साइज इन एमएम। अब थंब रूल के अनुसार क्या होता है, टी एस इंटू पॉइंट एट, तो डी इंटू पॉइंट एट क्या हो जाएगा हमारा आंसर है वो करेक्ट हो जाएगा। थंब रूल के अकॉर्डिंग हमारा क्या सूत्र होता है, टेप साइज इंटू पॉइंट एट होता है, ठीक है। Sorry, tape size minus point eight होता है। इसमें क्या है, ये सारे गलत दे रखे हैं। इसमें क्या होता है, टेप साइज माइनस पॉइंट एट होगा, टेप साइज माइनस पॉइंट एट और टेप साइज में बराबर क्या है, डी बराबर दे रखा है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, D minus point eight. B answer correct होगा, लेकिन यहां पर माइनस का निशान रहेगा, ठीक है। यानी कि बुक्स में क्या होती है, बहुत सी चीजें आपको गलत मिलेगी, बट डोंट वरी, आप निश्चित रहिए, अगर आप हमारे साथ जुड़े रहते हैं तो आपके हर एक डाउट क्लियर किए जाएंगे, आपको जो गलत चीज है वो सही करके बताई जाएगी, ना कि गलत चीज को गलत में ही बताया जाएगा, ठीक है डियर फ्रेंड। नेक्स्ट है सेवेंटी फाइव नंबर, टेपिंग करने से पहले ड्रिल होल की खालिस्तान की जाती है। टेपिंग करने से पहले ड्रिल होल की क्या की जाती है, क्या बोरिंग करते हैं, क्या चेम्फरिंग करते हैं, क्या काउंटर बोरिंग करते हैं, या फिर उपरोक्त सभी। यानी कि टेपिंग करने से पहले ड्रिल होल पर कौन सा ऑपरेशन किया जाता है, तो ड्रिल होल पर क्या करते हैं, टेपिंग करने से पहले ड्रिल होल को थोड़ा सा चेम्फर किया जाता है ताकि क्या आसानी से चूड़ियां पकड़ सके।
नेक्स्ट और लास्ट है, ये हमारा चैप्टर भी क्लियर हो जाएगा आज की वीडियो का भी। ये क्या हमारा लास्ट क्वेश्चन है, नीचे से थोड़ा सा इरेज कर देते हैं, यहाँ पर आंसर है वो करेक्ट नहीं दिखाई दे रहा है। 76 नंबर, इसमें क्या दिया हुआ है 76 नंबर में, इसमें दिया हुआ है एम सिक्स इंटू वन के लिए टेप साइज ड्रिल एम एम होता। कौन सा एम एम, यानी कि tape drill size T T D S बराबर क्या करना, ज्ञात करना हमें, टेप ड्रिल साइज बराबर क्या होता है, तो T S minus two D होता है। क्या होता है, T S minus two D होता है। अब क्या है इसका निकाल लेते हैं। अब टू डी कितना होता है, तो डी कितना होता है पॉइंट इकसठ इंटू पिच होता है, पिच है एक एम एम की, और वन पॉइंट टू टू को एक से गुणा कर देंगे तो कितना आ जाएगा, वन पॉइंट टू टू आ जाएगा। अब टी एस टेप साइज कितना है हमारा सिक्स का, तो सिक्स में से क्या घटा देंगे, वन पॉइंट टू टू घटा देंगे। अब यहाँ पर क्या है six point zero zero one point two two निकाल देते हैं। आठ में दस में से दो गया आठ, नौ में से दो गया सात, एक, पांच में से एक गया चार, यानी कि चार पॉइंट सात आठ एम एम हमारा क्या हो जाएगा, ड्रिल का साइज हो जाएगा। तो इसमें से कौन सा आंसर करेक्ट हो जाएगा हमारा, डी आंसर इसमें से करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, फोर पॉइंट सेवन एट। अगर हमें फोर पॉइंट सेवन एट नहीं दिया हुआ है, हमारा मैच नहीं कर पा रहे हैं, तो फिर हम क्या कर सकते हैं, उसको डी माइनस पॉइंट एट भी कर सकते हैं। डी माइनस पॉइंट एट यानी कि जीरो पॉइंट सिक्स सिक्स में से कितना पॉइंट आठ निकाल सकते हैं, तो जीरो दो और पांच, पांच पॉइंट बीस, पांच पॉइंट दो है अगर दिया हुआ तो भी इसको निकाल सकते हैं। या फिर ऐसे क्या कर सकते हैं, इसको टेप साइज माइनस पिच कर सकते हैं, टेप साइज माइनस पिच करके भी निकाल सकते हैं। यानी कि जो बिल्कुल करेक्ट होगा वो वो हमारा क्या होगा फॉर्मूला, ये वाला फॉर्मूला होगा T S minus two D, बिल्कुल करेक्ट आंसर के लिए। तो क्या है four point seven eight M M हमारा क्या है निकल कर आ जाता है। ठीक है डियर फ्रेंड, तो लेसन ये हमारा क्लियर हो गया है। नीचे आपको आंसर दिए हुए हैं, अगर आप आंसर मैच करना चाहते हैं तो मैच कर सकते हैं। ठीक है, और इसके अलावा डियर फ्रेंड अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो ज्यादा से ज्यादा आप इसे शेयर कर दीजिएगा। ठीक है, और याद रखिए हर शाम आठ बजे आपको मिलता है एक नया वीडियो ओनली ऑन हमारे चैनल पर। इसके साथ में ही आपको हर शाम छह बजे, हर शाम छह बजे एक नया क्वेश्चन मिलता है क्वेश्चन क्विज में, जिसमें आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। उस क्वेश्चन का आंसर आपको नेक्स्ट डे वाले क्वेश्चन के साथ में मिल जाता है, तो नेक्स्ट डे आप अपने क्वेश्चन का आंसर भी मैच कर सकते हैं। ठीक है, इसके अलावा जो भी टेक्निकल जॉब रिक्वायरमेंट की जितने भी वीडियो है वो हमारे चैनल पर आपको मिल जाती है। साथ में जो भी टेक्निकल नोटिस आता है गवर्नमेंट की तरफ से तो वो भी क्या आपको हमारे चैनल पर जल्द ही अवेलेबल हो जाएगा। ठीक है डियर फ्रेंड, इसके अलावा हमारी ड्राइंग की क्लासें भी चैनल पर अवेलेबल है। तो अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Wish you all the best.